जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A2B2 study पे। दोस्तों आज की video में हम बात करने वाले हैं कि आप मात्र 10 दिनों में आपकी कैसी स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि आप यूपी polytechnic entrance exam को क्रैक कर सकें। दोस्तों क्या आपने भी यूपी polytechnic entrance exam 2022 की प्रिपरेशन के लिए और इसके एग्ज़ाम के लिए फॉर्म को फिल किया है? तो आपके लिए आज की ये video बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों अगर आपने एग्ज़ाम के डेट तक अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिले तो आपकी कैसी स्ट्रेटजी हो कि आप एग्ज़ाम को एक अच्छे मार्क्स के साथ क्रैक कर सकें। दोस्तों अभी तक आपने अलग-अलग प्लेटफॉर्म से, चाहे वो यूट्यूब के माध्यम से ही हो या फिर ऑफलाइन माध्यम में कहीं ऑफलाइन कोचिंग या माध्यम से आपने अपनी polytechnic entrance exam की प्रिपरेशन को जारी रखा होगा। पर दोस्तों अब एग्ज़ाम का डेट जो है वो केवल 10 दिन शेष बचा हुआ है। 10 दिन में आपके ग्रुप ए और ग्रुप ई वन और ई टू के छात्रों का एग्ज़ाम जो है वो सबसे पहले होने वाला है। तो आपकी क्या स्ट्रेटजी हो, क्योंकि बहुत सारे छात्रों ने हमें कमेंट किया था कि सर इस पर एक video बनाई जाए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हमारे ऐसे हैं जिन्होंने अभी एग्ज़ाम की डेट तक अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है और वो एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं और एक अच्छे मार्क्स के साथ एग्ज़ाम को क्रैक करके गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन पाना चाहते हैं। तो दोस्तों अगर आप एंट्रेंस एग्ज़ाम में एक अच्छे मार्क्स के साथ पास होना चाहते हैं तो आपके लिए मैं यही बताऊंगा कि आखिरी के 10 दिनों में हो सके तो आप जितना भी ज़्यादा हो सके आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर को सॉल्व करिए। जितना भी हो सके आप प्रीवियस ईयर के question paper को सॉल्व करिए। अगर आपको question paper नहीं मिलता है तो आपको हमारे चैनल पर अपलोडेड मिल जाएगा। मैं आपके अपने चैनल का कोई भी प्रमोशन नहीं कर रहा हूं। आपको अगर जहां पे भी जिस जिस भी माध्यम से आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर मिल जाए, अगर वो पिछले पाँच साल का भी मिल जाए तो भी बहुत ही काफ़ी है। दोस्तों मैं प्रीवियस ईयर के question paper को इसलिए ज़्यादा बोल रहा हूँ क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम की बात कर लीजिए, आप किसी भी एग्ज़ाम की बात कर लीजिए, प्रीवियस ईयर का जो question paper होता है वो हर एक एग्ज़ाम के लिए रामबाण साबित होता है। आप अगर किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आप प्रीवियस ईयर के दो से तीन या फिर पाँच प्रीवियस ईयर के question paper को सॉल्व करके जाते हैं एग्ज़ाम देने, तो दोस्तों इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आप फिफ्टी परसेंट क्वेश्चंस को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएंगे और ये पक्का है कि आप इसे सॉल्व भी कर पाएंगे, क्योंकि कोई भी question paper ऐसे ही नहीं बनता। दोस्तों कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो, वन डे एंट्रेंस एग्जाम हो या फिर कोई भी एसएससी, रेलवे, एनटीपीसी, किसी भी प्रकार के एग्जाम की बात कर लें आप, तो एग्ज़ाम का जो question paper सेट होता है वो ऐसे ही नहीं सेट किया जाता। जो question paper सेट किया जाता है उसका एक बाउंडेनस, बाउंडेशन होता है, उसका एक नियम रेगुलेशन होता है कि आपको जो question paper है उसमें 50 क्वेश्चन तो ऐसे आपको लाने ही लाने हैं, ऐसे क्वेश्चन उसमें रखने ही रखने हैं पेपर में जो कि आपके पिछले साल के question paper से मैच खाता हो। दोस्तों अगर आपके question paper में कुल 100 प्रश्न मान लीजिए होते हैं, तो अगर आपके 100 क्वेश्चंस हैं तो उसमें से जो 50 क्वेश्चन होते हैं वो प्रीवियस ईयर के question paper से ही होते हैं और ये 100% की गारंटी है। दोस्तों बचे आपके 25 क्वेश्चन, तो 25 क्वेश्चंस के लिए आपको मेहनत करना होता है, 25 क्वेश्चंस के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, 25 क्वेश्चन के लिए तैयारी करनी होगी आपको। और ये तैयारी कैसी आएगी? आपके डेली प्रैक्टिस से। अगर आप डेली प्रैक्टिस करते हैं तो आपके ये 25 नंबर जो हैं वो सुनिश्चित हो जाएंगे। दोस्तों लास्ट के जो आपके 25 मार्क्स बचते हैं, 25 नंबर, तो वो 25 नंबर आप कैसे लाएंगे? दोस्तों मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, आपका जो पेपर होता है वो 400 मार्क्स का होता है। तो लास्ट के जब आप 25 नंबर को पाना चाहते हैं तो जो लास्ट के 25 क्वेश्चन होते हैं वो हार्ड होते हैं। जो लास्ट के 25 मार्क्स होते हैं वो आपके काफ़ी हार्ड बनाए जाते हैं एग्जामिनर के द्वारा। वे 25 क्वेश्चन में से अगर आप 10 क्वेश्चन भी कर देते हैं तो आप समझ लीजिए कि आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं, क्योंकि अगर आप उस 25 क्वेश्चन में 25 क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहें तो आप माइनस मार्किंग की श्रेणी में चले जाएंगे और आपका आया हुआ मार्क्स भी चला जाएगा। दोस्तों ये जो लास्ट के 25 मार्क्स होते हैं, 25 क्वेश्चन होते हैं, ये काफ़ी हार्ड बनाए जाते हैं और वे वही छात्र उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाते हैं जिनके की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी होती है, जिनका कि कैलकुलेशन वगैरह काफ़ी अच्छा होता है। तो दोस्तों अगर आप 50 के साथ साथ 25 क्वेश्चन को कर लेते हैं तो आपके टोटल हो जाएंगे 75 क्वेश्चन। दोस्तों अगर आप 75 क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर भी 75 क्वेश्चन अगर आप सही सही कर लेते हैं तो आपका एग्जाम में एक क्वेश्चन जो होता है वो 4 मार्क्स का होता है, यानी 75 का अगर आप 4 में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका 300 मार्क्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 300 मार्क्स। यानी अगर आप 75 क्वेश्चन भी सही सही एग्जाम में करके आते हैं तो आपको 100% गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा ही मिलेगा, इसकी मैं 100% गारंटी लेता हूँ। दोस्तों 250 मार्क्स का काफ़ी होता है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन के लिए, और अगर आप 300 मार्क्स ला लेते हैं तो आपको कोई भी रोक नहीं सकता है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई कि आपको इन 10 दिनों में क्या पढ़ना है और क्या आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए। दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि हम आपको क्या देने वाले हैं। दोस्तों हम साफ तौर पे ग्रुप ए के छात्रों के लिए और इसके अलावा हम जो खास तौर पे प्रिपरेशन कराते हैं ई वन और ई टू ग्रुप के छात्रों के लिए क्या-क्या देने वाले हैं, इसके बारे में हम आज बता दे रहे हैं। दोस्तों हम ग्रुप ए के छात्रों के लिए प्रीवियस ईयर के बहुत सारे question paper ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं हमारे चैनल पर। इसका मैंने आपको अलग से प्लेलिस्ट भी बना रखा है, आपको हमारे चैनल पर चले जाना है। चैनल की होम पेज पर जाने के बाद आपको हमारी प्लेलिस्ट में चला जाना है। दोस्तों, आप जैसे ही प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको इसमें बहुत सारी प्लेलिस्ट अवेलेबल मिल जाएंगी, जिसमें आप सबसे ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं Jeecup group A most important questions. इसके अलावा अगर आप नीचे जाएंगे तो आपको कई सारे प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, जिसमें मैंने फुल question paper को प्रीवियस ईयर के सॉल्व करके उसके पूरे सॉल्यूशन को भी बताया है। दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको हमारी Teligram चैनल पर डेली मॉक टेस्ट के तौर पे क्विज भी कराते हैं। अगर आपने अभी तक हमारी Teligram चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो Teligram चैनल का लिंक जो है आपको इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और अन्यथा आप चाहें तो हमारी चैनल को Teligram पे सर्च भी कर सकते हैं। आपको सर्च करना है a2b2 study. दोस्तों, आप जैसे ही सर्च करेंगे आपको हमारी चैनल देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो हमारी चैनल के अबाउट सेक्शन में जा सकते हैं। अबाउट सेक्शन में जा कर के अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको हमारी सभी लिंक्स मिल जाएंगी, यूट्यूब, Facebook page, हमारी वेबसाइट और इसके साथ साथ Teligram और Instagram का भी आपको लिंक मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। आप वहां पर ऑनलाइन क्विज दे सकते हैं और अपनी तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। डी फार्मा एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे छात्रों के लिए Teligram चैनल पर डेली मॉक टेस्ट भी करा रहे हैं, जिस पर आप टेस्ट दे करके अपनी तैयारी को और भी अच्छी बना सकते हैं। दोस्तों, हमने आपके लिए ऑलरेडी बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री के सभी चैप्टर को लगभग कंप्लीट कर दिया है। इसके बाद हम आपको मैथ का जो क्लास है, अगर आपने E2 group से फॉर्म को फिल किया है तो E2 group के छात्रों के लिए मैथ की हम आपको 4 से 5 मॉडल पेपर के तौर पे मैराथन क्लास भी करा देने वाले हैं, जिससे आपकी मैथ की भी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी स्ट्रेटजी जिसके द्वारा आप एंट्रेंस एग्जाम को मात्र 10 से 15 दिनों में क्रैक कर सकते हैं। अगर आप इस रूल को फॉलो करते हैं, इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हैं, तो आप 10 दिन के मात्र मेहनत से एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। दोस्तों, video संबंधित कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको video कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं।